हलो एन वेरीवर्म वेलकम टू सौर फसर्स क्लासेज आज की टिटोरियल होगा मिरर इमेज पर और हम लोग बात करेंगे आज की टूरियल में वर्टिकल मिरर के बारे में तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो इस टेप के क्वेस्चिन में आइडिया यह है कि अब एक हम लोग वर्टिकल मिरर लेते हैं तो अब वर्टिकल मिरर इस प्लेस्ट और इसे हम लोग रखते हैं या फिर लेफ्ट के तरफ या फिर राइट के तरफ भी रख सकते हैं of the object So, right of the object और फिर standard form जो होता है mirror का उसे हम लोग form करते हैं So, standard form of mirror image is formed So, इसमें क्या होता है जहाँ पर where the left hand side और left hand side को मैं एक abbreviation से next denote करूँगी वो है LHS और right hand side and right hand side hand side object का interchange हो जाता है So, of the object interchange पर कुछ ऐसा भी चीज़ है जो नहीं So, पहले मैं यह लिख देती हूँ interchange their places पर उसका top to bottom unchanged रहता है So, while top and bottom remain unchanged तो diagramatically हम लोग इसे किस तरह से represent करेंगे यहाँ पर एक object है So, object का left और right हम लोग डिनोट कर देते हैं vertical mirror में यह position left और right hand exchange हो जाएंगे वो इस तरह से दिखेगा So, यह mirror image होगा यह directions मैंने दिये हैं तो variable का left hand side becomes right hand side पर top to bottom unchanged रहता है तो इसे हम लोग unchanged लिखते हैं अब हम लोग देखेंगे standard form of mirror image लाने के लिए हम लोग mirror को case कर सकते हैं vertically to the left of the object या right of the object तो case 1 हम लोग का होगा when the mirror या जब हम लोग mirror को place करते हैं So, it's placed vertically object के right में So, to the right of the object जब ऐसा होगा situation तो mirror image इस तरह से होगा triangle first और तब x case 2 हम लोग में राइट अल्रेडी मेंशिन कर दिया है तो लेफ्ट से करेंगे तो जब mirror को हम लोग place करते हैं vertically तो लेफ्ट अब अब अबजेक्ट लेफ्ट के तरह तब डाइग्राम कुछ इस तरह से दिखेगा यह है object और यह है mirror तो पहले आएगा triangle and then आएगा x so i hope यह short tutorial mirror image के उपर जहां हम लोग ने vertical mirror के उपर discussion किया वो आपके लिए helpful रहा होगा अगर हा तो हमारे वीडियो को लाइक करिए हमारे चैनल को subscribe करिए और हमारे वीडियो शेर करना मत भूलिए thank you so much for watching